Hello everyone and welcome back to my channel Mahi Hour. और कैसे हैं आप सब लोग? और जो लोग भी दिल्ली में रहते हैं वो बताइए उन लोगों का क्या हाल है इस pollution में। और रोज़ाना न्यूज़ में भी दिखा रहे हैं और न्यूज़पेपर में भी आ रहा है कि सबका बुरा हाल है, सबकी runnynose है, सबका sore throat है। और इन दिनों में या फिर विंटर्स में ये रेसिपी हमेशा हिट होती है। तो इन दिनों में मैं 4-5 डेज़ से ये बना के ख़ुद भी ले रही हूँ और फैमिली को भी दे रही हूँ। और ये बहुत अच्छी है, जैसे हमदर्द का जोशांदा आता है वही सारी हर्ब्स हैं ये, कुछ एक कम होगी या ज़्यादा होगी लेकिन ये सारी हर्ब्स इनफ होती हैं। और 2 कप पानी लेके मैंने ये 5 से 6 ग्राम इसमें ghaozaba डाला है। और ये 2 से 3 इंच लंबी mulethi की स्टिक है। पाउडर भी लिया जा सकता है लेकिन ये इजीली अवेलेबल होती है स्टिक, पाउडर कहीं कहीं मिलता है। और साथ में ये मैंने 1 स्पून के करीब है, टी स्पून के करीब gulbanafsha, और इसको इसमें भी डाल के जोशांदे में भी लिया जा सकता है और अगर सर्दी है तो सिर्फ चाय में भी लिया जा सकता है। ये इतना टेस्ट नहीं बदलती जाएगा और अच्छा लगता है। और ये लिया है shapista, ये 2 टीस्पून के करीब है। ये है khakseer, ये बहुत छोटे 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 सीड्स होते हैं, ये भी 1 स्पून से भी कम है, ये हाफ स्पून से भी कम है बल्कि ये इसके अंदर ऐड कर दूँगी मैं। और एंड में मैंने इसके अंदर लिया है ये chinese date या Unnab, ये 5 से 6 ले लिए हैं मैंने और ये भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। ये सेपरेटली भी बहुत सारे काम आती है, इसके लिए अलग से भी एक बहुत लंबी सी वीडियो बन सकती है। बहुत टेस्टी होती है ये। बस इसको हम गैस को फुल करके इसके अंदर एक बॉयल ले लेंगे और जैसे ही बॉयल आ जाएगा ना इसको हम सिम कर देंगे। फिर कम से कम 5 से 6 मिनट या 8 मिनट इसको सिम पे रख के इसे अच्छे से बॉयल होने देंगे और फिर इसको स्ट्रेन करके हम कप में ले लेंगे। तो ये 2 कप जो पानी हमने रखा था ये 5-6 मिनट में 1.5 कप के करीब रह जाता है। आप इस हिसाब से इसको ले लीजिए। और ये इतनी महंगी भी नहीं बनती रेसिपी, 2 कप हम बनाते हैं तो 25 से 30 रुपए के बीच में ही बन जाती है। और इसे हम 2 बार यूज़ कर सकते हैं। एक ही हम अभी हमने रात में पिए, आप पी लेंगे, और एक इसको ढक के रख देंगे, फिर हम सुबह पी लेंगे इसको। ये मैंने इसको स्ट्रेन कर लिया। अभी फ़िलहाल मैं एक ही कप ले रही हूँ। और ये ऑलमोस्ट बहुत सारी परेशानियों के लिए ये एक अकेली दवाई काम आती है। और टेस्ट इसका इतना बुरा नहीं होता, ठीक होता है। फिर भी अगर आपको थोड़ी मिठास चाहिए तो इसमें हनी डाल सकते हैं या थोड़ी सी शुगर अगर हनी नहीं है तो, बाकी हम लोग तो ऐसे ही ले लेते हैं। और ये जो बचा है इसको फेंकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसमें फिर से 2 कप पानी डाल दीजिए, 2 कप या 2.5 कप पानी आप इसमें डाल के इसे ढक के रख दीजिए और सुबह से फिर से गर्म करके वही सेम प्रोसेस करके और इसको फिर से पी सकते हैं। तो ये एक बार का बना के हमें 2 टाइम हो जाता है ये।
ये मैंने इसमें पानी डाल दिया और मैं इसे ढक के रख दूँगी। और इसके लिए एक बहुत ही ख़ास बात जिसे मैं टिप कहूँगी वो ये कि इसे अगर गर्मी का मौसम है या जैसे अभी अभी पूरी सर्दियाँ नहीं आई हैं तो एकदम से ढक के नहीं रखना है। अगर काउंटर टॉप पे रखना है थोड़ा सा खोल के रखो, या फिर जो नेट वाले आते हैं लिड्स वो ढक के रखो। और अगर नहीं रखना है तो फिर इसे फ्रिज में रख दो। सर्दियां हैं तो फिर आप काउंटर टॉप पे रख सकते हो, तब भी इसको बिल्कुल ढक के नहीं रखना है, वो स्मेल थोड़ी अजीब सी हो जाती है जो मॉर्निंग में नहीं अच्छी लगती, तो उसको ऐसे नेट से ढक के रखो। और ये एक अकेली दवाई बहुत सारी चीज़ों के लिए बहुत अच्छी है। गले में दर्द हो, नज़ला ज़ुकाम हो, या जो बंद नज़ला हो उसके लिए भी, जो बिल्कुल ड्राई सा होता है या जो बहता हुआ हो, runnynose होती है, उसके लिए भी ये बहुत अच्छा है। और आप लोग बताइएगा कि आप लोग कौन सी रेमेडी लेना पसंद करते हैं। वैसे तो हमदर्द का जो पैकेट वाला आता है वो मुझे थोड़ा महंगा लगता है, और समटाइम उसमें ना मैंने कई बार नोटिस किया है वो बंद पैकेट होता है तो उसमें सुरसुरियाँ होती हैं। तो thanks for watching.